हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे til ke ladoo. ये til ke ladoo तीन ingredients को मिला के बना रही हूँ, जिसमें मैंने इसमें तिल लिया है, मैंने सफ़ेद तिल लिया है, आप चाहें तो ब्लैक तिल भी, काला वाला तिल भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने ऑर्गेनिक गुड़ लिया है, प्योर ऑर्गेनिक गुड़ लिया है। और इसके साथ मैंने ये रोस्टेड पीनट्स लिया है। पीनट्स ऑप्शनल हैं, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं til ke ladoo. इसके लिए मैंने दो केजी सफ़ेद तिल लिया है। इसका जो रेशियो होता है हमेशा टू इज़ टू वन होता है, मतलब अगर आपने एक किलो तिल लिया है तो आधा किलो गुड़ लेंगे। यहाँ मैंने दो किलो तिल लिया है तो इसमें मैंने एक किलो गुड़ लिया है। और इसको मीडियम फ्लेम पे हम करीब टेन टू फिफ्टीन मिनट्स तक रोस्ट करेंगे, क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा है इसलिए मुझे फिफ्टीन मिनट्स लगे हैं इसको रोस्ट करने में। इसको आप हाथ से ऐसे प्रेस करके देख सकते हैं, आप जब ये अच्छा भुन जाएगा तो ये हाथ से प्रेस करने पे ऐसे टूटता है। देखिए ये तिल हमारा रोस्ट हो चुका है। अगर आप देखें जो कच्चा तिल होता है उसका कलर देखिए ऐसा वाइट है और ये हमारा तिल रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और कढ़ाई को हम फिर से गैस पे रख देंगे मीडियम फ्लेम पे। और 200 हंड्रेड एम एल वाटर इसमें डाल रही हूँ मैं। एक किलो गुड़ के साथ मैंने इसमें 200 M L, two hundred M L water डाला है और एक के जी गुड़ डाला है। और इसको लो फ्लेम पे करके हम इसको मेल्ट होने का वेट करेंगे। जब ये गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा तो हम इसको एक क्लॉथ से छान लेंगे। इसको छानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक तो मैंने ये ऑर्गेनिक, प्योर ऑर्गेनिक गुड़ लिया है तो कभी-कभी इसमें सैंड आ जाता है, तो इसलिए इसको एक कपड़े से छानना बहुत ज़रूरी है। देखिए करीब टेन मिनट्स में ये इतना मेल्ट हो गया है। अब इसको तीन चार मिनट और लगेंगे जिससे ये पूरा मेल्ट हो जाएगा। देखिए तीन चार मिनट के बाद अब ये गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो गया है। मैंने एक थोड़ा सा ये थिक क्लॉथ लिया है सो that sand निकल, निकले ना इसमें से, और इसको हम थोड़ा-थोड़ा करके इसको छान लेंगे। और जब ये पूरा गुड़ हम छान लेंगे फिर वापस इसको हम कढ़ाई में डाल लेंगे और इसके पकने का हम वेट करेंगे। अब करीब आठ से दस मिनट लगेंगे इसको गुड़ को तैयार होने में लड्डू बनाने के लिए। देखिए, ये अच्छी तरह से गुड़ हमारा रेडी हो गया है। एक बहुत ही पुराना मेथड है ये चेक करने का कि गुड़ लड्डू बनाने के लिए तैयार है कि नहीं। आप एक कटोरी में पानी लें और एक दो ड्रॉप आप ऐसे गुड़ की डालें और अगर आपको ये गुड़ स्प्रेड ना हो, ये फैले ना, तो इसका मतलब ये लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब ये गुड़ की चाशनी हमारी भी लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। और अब हम इसमें जो हमने तिल रोस्ट किया था वो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें मिक्स करेंगे और रोस्टेड पीनट्स भी हम इसमें मिक्स करेंगे। ऐसे तिल हम डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। जब ये तिल गुड़ में अच्छी तरह से पूरा मिक्स हो जाएगा, मतलब अच्छे से कोट हो जाएगा गुड़ में, फिर हम इसमें रोस्टेड पीनट्स भी डाल देंगे। देखिए, ये सारा तिल मैंने इसमें डाल दिया है और इसको पूरा अच्छी तरह से ये लो फ्लेम पे, बिल्कुल लो फ्लेम पे भी मैंने अभी रखा है, मैंने अभी गैस को ऑफ नहीं किया है। अब मैं इसमें रोस्टेड पीनट्स भी डाल रही हूँ और पीनट्स को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जिससे वो इवनली स्प्रेड हो जाए। और इसको हम गैस से अब उतार लेंगे। गैस ऑफ कर दिया है मैंने। अब इसको हम उतार लेंगे और फिर गरम-गरम में ही हमको लड्डू बनाने हैं, क्योंकि ये ज़्यादा है तो आपको शायद किसी फैमिली मेम्बर की भी हेल्प लेनी पड़े लड्डू बनाने के लिए। और लड्डू बनाने के लिए ये मैंने पानी लिया है, हाथ में पानी लगा के और छोटे-छोटे लड्डू आप आपको जो भी शेप या साइज़ पसंद हो वो लड्डू आप बना सकते हैं। और इसको कढ़ाई से नहीं निकालिएगा, क्योंकि कढ़ाई से अगर आप बाहर निकाल देंगे तो ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। और अगर ठंडा हो भी जाए तो आप फिर से कढ़ाई को गैस पे रख के गर्म कर सकते हैं और फिर लड्डू बना सकते हैं। सो, अब ये हमारे सारे til ke ladoo बिल्कुल रेडी हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching.